Hello friends, welcome to my YouTube channel Basic Electrical. आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है which bulb will glow brighter in the parallel. So दो हमारे पास दो बल्ब है, एक 25 वाट के, एक 100 वाट के, और इनको अगर हम parallel में कनेक्ट करेंगे तो कौन सा बल्ब brighter ग्लो करेगा? 25 वाट का पहले ग्लो करेगा brighter, या 100 वाट का brighter ग्लो करेगा, या दोनों brighter ग्लो करेंगे? तो इसके बारे में प्रीवियस केस में हमने देखा था, एक हमारे पिछले वीडियो में हमने डाला था कि series में अगर कनेक्ट करते हैं तो कौन सा brighter ग्लो करेगा। आज हमारे पास है कि parallel में अगर हम कनेक्ट करते हैं तो कौन सा brighter ग्लो करेगा। तो हमारा सबसे पहला है कैसे कि एक बल्ब हमने लिया है, तो इसका आपके बारे में पता ही होता है। तो एक एक टर्मिनल आपका क्या है, पॉजिटिव फेस डाला है और एक आपका न्यूट्रल, तो एक पॉइंट पॉजिटिव एक पॉइंट नेगेटिव। तो सबसे पहला आप एक केस नोट कर लें। पहला केस होगा, आपको जानना होगा कि जितना भी ज़्यादा हीट डिसिपेट होगा वो ज़्यादा more brightness, means more power और heat dissipation is equal to more brightness. So first है हमारे पास एक 25 वाट का बल्ब है हमारे पास, means P one is equal to twenty five watt, P two is equal to hundred watt and V is equal to two twenty volt and P is equal to हम जानते हैं क्या होता है, V into I, voltage into current. So P is equal to V, और ओम्स लॉ से हम जानते हैं V equal to I R. So I के जगह हम क्या लिख सकते हैं, V by are, मतलब आपका ये क्या हो गया, V square by R. Next हमारे पास केस है, अगर हम 25 वाट की हम बात करते हैं, ठीक है, अगर हम 25 वाट के लिए हम लेंगे तो R one is equal to क्या होगा आपका केस, यहाँ पे R one is equal to V square upon P one हम लिख सकते हैं। और we square हम रखेंगे क्या, हमारे पास कितना वोल्टेज है, 220 का स्क्वायर अपॉन पी वन की वैल्यू कितनी है, 25। तो यहाँ आपका रेजिस्टेंस आएगा 1936 ओम। सिमिलरली अगर हम केस बात करते हैं R two is equal to हम निकालेंगे तो क्या होगा, we square, voltage कितना है 220 का square upon P one, P two यहाँ होगा, पी टू की वैल्यू कितनी है 100, मतलब are to की वैल्यू कितनी आएगी आप कैलकुलेट कर लेना। कैलकुलेट करने पे वैल्यू आती है इसकी 484 ओम। तो आर वन और are to दो वैल्यू हमारे पास आया, ठीक है। आर वन की वैल्यू हमारे पास कितनी आई 1936, तो आर वन की वैल्यू हमारे पास जो आई है 1936 ओम और are to की वैल्यू आई है 484। Okay, means R one is greater than R two.
अब हम जानते हैं parallel का केस है तो parallel के अक्रॉस में आप देखेंगे इसके अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वही इसके अक्रॉस भी वोल्टेज होगा। तो parallel केस में क्या होगा, वोल्टेज सेम होंगे। parallel केस में वोल्टेज सेम होंगे तो आपका जो होगा यहाँ पे P1 is equal to V square by R one और P2 is equal to होगा V square by R two. तो यहाँ से अगर हम आर वन की वैल्यू फीड करेंगे वन नाइन थ्री सिक्स, तो आप जैसे जैसे इसकी वैल्यू आप हायर रखेंगे इसकी वैल्यू क्या होगी, कम होगी। ठीक है, तो P1 की वैल्यू कम होगी और आर वन आर टू की वैल्यू क्या है, कम है, तो ये वैल्यू क्या होगी, ज़्यादा होगी। ठीक है, यहाँ देखेंगे आप क्या है, आर वन की वैल्यू ज़्यादा है, आर वन की वैल्यू अगर हम ज़्यादा रख रहे हैं तो पी वन की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी, वही सेम क्योंकि वोल्टेज तो सेम है। और आर टू की वैल्यू अगर हम कम है तो पी टू की वैल्यू क्या होगी, increase, means P one is less than P two. और पी वन कितना है आपका ट्वेंटी फाइव वाट के लिए, और पी टू किसके लिए है, हंड्रेड वाट के लिए। मीन्स कौन सा brighter ग्लो करेगा, so the hundred watt bulb will glow the brighter. So hundred watt का जो बल्ब होगा, bulb will glow brighter. Okay, so ये आपका कंडीशन था। आपको याद रखना है सिर्फ एक ही पॉइंट कि जिसमें ज़्यादा हीट डिसिपेशन होगा वो मोर ब्राइटनेस करेगा। तो हमने parallel में कनेक्ट करके रेजिस्टेंस के वैल्यू कैलकुलेट कर ली। रेजिस्टेंस से हम देख रहे हैं कि पावर जो हो रहा है वो किस में ज़्यादा हो रहा है, जो बल्ब टू हंड्रेड वाट के जो बल्ब है उसमें ज़्यादा हो रहा है। सो हंड्रेड वाट बल्ब जो है ग्लो brighter करेगा। So thank you very much. अगर ये आपको ये वीडियो पसंद लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे चैनल को basic electrical. Thank you very much.